जे मसीकी, आज के सुर्गी मिन्ना का भाग हमने लिया है इफिसियो की पत्री, उसका चौधा अध्याए और उसका सैत्रवा और अठारवा वचन वचन कहता है, इसलिए मैं कहता हूँ और प्रभू में तुम्हें चितावनी देता हूँ कि जिस प्रकार गैर यहूदी अपने मन की अनर्थ रीती पर चलते हैं, तुम आगे को वैसा ना चलो क्योंकि उस अज्ञानता के कारण जो उन में है और उनके मन की कठोड़ता के कारण उनकी बुद्धी हंदकार में हो गई है और वे परमेश्वर के जीवन से अलक हो गए है धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरे वचन में श्यक्षा है, तेरे वचन में बुद्धी है, तेरे वचन में परमेश्वर हमें ज्ञान मिलता है दोस्तों ये वचन हमें क्या बताता है और मन की कठोड़ता कैसी होती है दोस्तों हम मसी लोग जब परमेश्र के चरणों में आते हैं और जब हम पश्चताब करते हैं अपने पापों से और परमेशर के चरणों में हम कहते हैं कि हम परमेशर तेरे चरणों में आते हैं और हम पर श्रताब करके तुझे अपना बनाते हैं और उसी वक्त इश्व मसी की आत्म हम में आ जाती है हालेलिया हम पवित्र हो जाते है दोस्तों लेकिन मसी जीवन जीते जीते हम इस संसार में रहते हैं इसलिए कहीं न कहीं हमसे कुछ गल्तियां होती है हमसे कुछ ऐसी बाते हो जाती है जो परमेशर के मन के विरुत है और हमें पता होता है हम जानते हैं कि वो हमसे गल्ती हो चुकी है हमसे पाप हो चुका है लेकिन हम अगर उस समय पस्टाताब नहीं करते है अगर हम उस समय परमेशर के वचन के अनुसार नहीं चलते हैं तो हमारा मन कटूर हो जाता है और वो कटूर मन फिर अपने आपको जैस ठैराने के लिए अपने आपको सही ठहराने के लिए वचन को ढूंता है बाइबल में से वचनों को ढूंता है ताकि वो साबित कर सके कि जो उसने किया है जो उसने गलती की है वो सही है नहीं दोस्तों परमेशर का नियम एक ही है परमेशर का कानून एक ही है कि अगर हमने गलती की है तो हम उसका पश्चाताप करें हमने गलती की है तो हम शमा मांगें अगर हम शमा नहीं मांगते अगर हम पश्चाताप नहीं करते तो हमारे मन की कठोड़ता हमें परमेश्वर से दूर कर देती है हमें परमेशर के जीवन से दूर कर देती है दोस्तों याद करिए पत्रस्त जो कि इशोमसी से बहुत प्यार करता था पत्रस्त ने यहां तक खाता कि इशोमसी मैं तरे लिए मरने के लिए तैयार हूँ मैं तरे लिए जेल जाने के लिए तैयार हूँ लेकिन इश्वों से ने क्या कहा था? कि मुर्गे की बांग देने से पहले तू तीन बार मेरा इंकार करेगा और वही हुआ, वही हुआ, हालेलुया, पत्रस ने इंकार किया लेकिन जब उसने इंकार किया, दोस्तों, आप सुचिए कि उसने पश्चाताप नहीं किया मशलियां पकडने के ले गया था, जिस जील से इश्वमसी लेकर आया था, जिस जील से पत्रस को लेकर आया था, जिस जील पर उसने हजारों मशलियों को पत्रस के सामने फेका था और बताया था, कि इन हजार मशलियां तेरे सामने कुछ नहीं है, पत्रस, मैं तुझे जो मन की कठोड़ता को दूर करने के लिए उसके पास आते हैं और कहते हैं तीन बार कि पत्रस क्या तुम उससे प्यार करता है तो मेरी भेडों को चरा पत्रस को याद दिलाते हैं कि तेरा तुझे मैंने क्यों चुना है तेरी मुझे क्यों जरूरत है तेरा काम क्या है, तुझे मशली नहीं पकड़नी है, तुझे संसार में नहीं रहना है, तुझे संसार में रहते हुए मेरी महीमा को गाना है, मेरी महीमा को गाना है, एक बारा कहता है कि हम इसलिए चुने गए हैं, ताकि हम उसकी महीमा का कारण हो, हमारी वजह से, हमारी तो आप परमेशर की सेवा नहीं कर पाएंगे। परमेशर के वचन आपके जीवन में काम नहीं कर पाएंगे। इसलिए बहुत सुरूरी है कि अगर हमने कोई पाप किया है, हमने कोई गलती की है, हमने कोई ऐसा काम किया है जो परमेशर की दृष्टी में गलत है, तो हम उसी स में हम शमा मांगे पश्चताब करें कि नहीं परमेशर मुझसे गलती हुगी है मुझे माफ कर, मुझे माफ कर ताकि मैं आगे से ऐसा काम ना करूँ और तब आपके मन की कढ़ोड़ता दूर हो जाएगी और परमेशर का वचन आपके जीवन में काम करने लगेगा दोस्तों, आज की सुबह अद्बुत है धन्यवाद देते हैं पिता परमेशर तेरा मन हमारे अंदर है इसलिए उस मन के अनुसार हम अपने मन की कढ़ोड़ता को दूर करने के लिए तेरे सामने आते हैं परमेशर जिन भाई भेनों का मन कठोर है परमेशर, उन्हें तू ऐसी बुद्धी दे कि वो खशमा वांगे और पश्चा अताब करे ताकि तेरे राज्य का सुख भोग सके तेरा आशीश भोग सके तेरा वचर उनके जीवन में काम कर सके एश्यो मसिया के पवग सामने नाम से मांगते सुनने वाले हर भाई भेन के लिए आशीश सुक और जंगाई मांगते प्राथ रापने सुनी कुबूल कि एमेन